हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो गाइस आज मैं आपके साथ हेयर स्मूथनिंग की वीडियो शेयर करने वाली हूं। एंड गाइस मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रही हूं, अगर आपने ये वीडियो मेरी फुल वॉच कर ली ना तो आप घर बैठे ईजिली हेयर स्मूथनिंग करना सीख जाएंगे। और ये मेरी क्लाइंट है, ये मेरे पास तीसरी बार आ रही हैं, यानी कि हर बार मुझसे ही कराती हैं। अगर मैं इनका प्रोसीजर अच्छे से नहीं करती तो ये दोबारा मेरे पास नहीं आती, बट इनको मेरी स्मूथनिंग बहुत पसंद आती है, इसलिए मेरी रिपीट कस्टमर है। एंड गाइज इस वीडियो में मैंने हर एक चीज़ छोटी से छोटी बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है कि आपको कितने टाइमिंग तक रखना है, एप्लीकेशन किस तरह से करनी है, आयरनिंग कैसे करनी है, बाल धोने का सही तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और फुल वॉच करना, क्योंकि बीच बीच में मैंने बहुत अच्छी अच्छी टिप्स आपको बताने की कोशिश करी है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। और गाइज़ अगर आपको वीडियो मेरी थोड़ी बहुत भी पसंद आती है ना तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करके जाना। तो ये देख लीजिए इनके बालों का टेक्सचर, और इनके बालों में हमने पहले भी स्मूथिंग करी हुई है लॉरियल की, तो उस वीडियो का जो लिंक है ना मैं इस डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप जाके देख लेना। आप देख रहे हैं जो हाफ हेयर है इनके ओरिजिनल टेक्सचर आ गया है, और जो हाफ हेयर है अभी भी स्मूथनिंग का टेक्सचर बाकी है। और जब मैंने इनके बालों में पहले स्मूथनिंग करी थी तो इनके शॉर्ट हेयर थे, बट अभी तो काफ़ी लंबे हो गए हैं। और इनके बालों में मैं करने जा रही हूँ स्ट्रिक्स के कैनवा, और यहाँ पे मैंने ली है इंटेंस। इसमें दो वैरायटी आती है, इंटेंस और माइल्ड। वैसे तो इनके बालों में माइल्ड हम ये यूज़ करना था, बट माइल्ड अगर आपके पास नहीं है तो आपको इंटेंस किस तरह से यूज़ करनी है, because intense उस बालों में करी जाती है जो वर्जन हेयर होते हैं, थोड़े से मोटे बाल होते हैं और जिन्होंने बालों में केमिकल नहीं यूज़ किया है, बट इन्होंने केमिकल ऑलरेडी बालों में किया हुआ है। तो अगर ऐसे बालों में आपको इंटेंस करना पड़े तो उसका करने का भी एक तरीका होता है जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले इनके ही बालों में हमने किया हेयर वॉश। हेयर वॉश बहुत अच्छे से करना है, शैम्पू से करना है, कंडीशनर नहीं लगाना। बालों को हंड्रेड परसेंट ड्राई करना है, बालों में थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। पूरी तरह से ड्राई करने के बाद एक छोटा छोटा सा सेक्शन लेना है, फिर उसमें हम फर्स्ट क्रीम की एप्लीकेशन कर रहे हैं जो कि है smoothening क्रीम। और इस क्रीम को एक बाउल में लेना है, उसको मिक्सिंग करनी है, फिर आपको थोड़े थोड़े सेक्शन में लेके इस तरह से इमल्सीफाई करना है। एक लेयर में कम से कम दस से बारह बार आपको इमल्सीफाई करना है, आप जैसे देख रहे हैं। तो ये जो प्रोसीजर होता है थोड़ा सा लॉन्ग होता है, बट आप पेशेंस के साथ करेंगे तो रिज़ल्ट अच्छा आएगा। ऐसा नहीं आपने बहुत जल्दी जल्दी किया और कस्टमर को बस आ, आपने काम फिनिश किया और भेज दिया। क्लाइंट का जो आ, बालों का जो टेक्सचर है ना वो अच्छा, मतलब रिज़ल्ट अच्छा आना चाहिए, अदरवाइज़ तो करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और हाँ, जब भी इस क्रीम की एप्लीकेशन आप करें हमेशा रूट से हाफ इंच आपको छोड़ना है। ये वाली जो क्रीम है ना बिल्कुल भी रूट्स पे नहीं रखनी चाहिए, और अगर रूट्स पे लगती है तो उसके आ, उसका क्या प्रभाव पड़ता है बालों के ऊपर, आपके बाल आ, बहुत ज़्यादा रूट्स कमज़ोर हो सकती है, क्लाइंट्स को ईचिंग हो सकती है, जलन हो सकती है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इस वजह से फर्स्ट क्रीम की एप्लीकेशन रूट्स से हाफ इंच छोड़ के करनी है। और मैं एक और चीज़ बोलूँगी, कभी भी आप स्मूथनिंग करते हैं ना, आप अकेले मत करिए, क्योंकि क्रीम का जो टाइमिंग का रहता है वो भी बहुत मायने रखता है। जब भी आप एप्लीकेशन कर रहे हैं ना, आपको बीस मिनट के अंदर में पूरी की पूरी एप्लीकेशन कर दी है। ऐसा नहीं कि आप बहुत धीरे धीरे लगे हुए हैं, तीस चालीस मिनट तक आप खींच रहे हैं, तो वो टाइमिंग बहुत ज़रूरी होता है आपको चेक करना कि ये जो पूरा प्रोसीजर है, चाहे किसी के कितने भी हैवी बाल हों कितने भी हल्के हैं, बीस मिनट के अंदर में हो जाना चाहिए, चाहे तो आपको तीन लोगों की हेल्प क्यों ना लेनी पड़े, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। और मैं एक चीज़ आप देखेंगे जो कि मैं लास्ट में या बीच बीच में आपको बताऊंगी, फ्रंट वाले आप हेयर देखेंगे ना तो इनके बहुत ज़्यादा वेवी हेयर थे, लाइक जड़ से ही इनके वेवी थे। और अगर मैं इनका हाफ इंच छोड़ती हूँ तो वो तो फिर वहाँ पे वेव रहेगा, क्योंकि वो तो फिर स्ट्रेट हो नहीं पाएंगे। तो वहाँ पे क्रीम की एप्लीकेशन कैसे करनी है ये चीज़ देखना, because काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि फिनिशिंग नहीं आई हमारे रूट से, तो बाल बिल्कुल वेवी है, बिल्कुल स्ट्रेट वाला लुक नहीं लग रहा, और बेबी हेयर तो बिल्कुल भी स्ट्रेट नहीं हुए। तो उस कंडीशन पे आपको किस तरह से फर्स्ट क्रीम की एप्लीकेशन करनी है वो चीज़ अभी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने जो आ, ये एप्लीकेशन की जो टाइमिंग है, मतलब इसको थोड़ा सा मैंने फास्ट किया है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो। यहाँ पे देखो कान के पास में ना बहुत छोटे छोटे बेबी हेयर है, तो मैंने थोड़ी सी क्रीम ली और उसको किस तरह से अप्लाई कर रही हूँ। जड़ पे अगर वहाँ पे लग रही है ना तो आप लगा दीजिए, because और कोई ऑप्शन नहीं है। अगर हम हाफ इंच वहाँ पे छोड़ते हैं तो वो तो फिर सारे वेवी हेयर हो गए। तो उस कंडीशन में ना आप इस तरह से अप्लाई करिए, इससे क्या होगा ना, वो बाल, वो जो क्रीम है वो सिर्फ बालों पे, आ, मतलब वो क्रीम ना आपके सिर्फ बालों पे लगेगी, जड़ों पे नहीं लगेगी। जैसे अभी मैं दबा दबा के ऐसे कर रही हूँ ना, बाल लिए हैं और उसको बालों के ऊपर से चिपका के उसके ऊपर मैं क्रीम लगा रही हूँ। इससे क्या होगा ना, बालों के मतलब अंदर जड़ में भी क्रीम नहीं जाएगी और बालों पे बहुत अच्छे से क्रीम की एप्लीकेशन हो भी जाएगी। तो आपको भी इसी तरह से करना है। अभी आप यहाँ पे देखना मैं कैसे करूँगी। फ्रंट में आप देख रहे हैं जो हेयर लाइन वाले बाल हैं वहाँ पे छोटे छोटे से मेसी हेयर हैं, तो उस उस तरीके के बालों पे कैसे आपको क्रीम की एप्लीकेशन करनी है। यहाँ पे देखो मैं थोड़ी सी क्रीम लूँगी और ये देख रहे हैं छोटे छोटे बेबी हेयर, तो उसको ना मैं उस बालों पे ना ऐसे चिपका दूँगी। फिर उसके ऊपर से पाँच सात बार मैं ऐसे इमल्सीफाई करूँगी, जिससे कि उसके ऊपर वो क्रीम अच्छे से लग जाए। तो ये करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप इस तरह से नहीं करेंगे ना और आप छोड़ देंगे तो बिल्कुल भी अच्छा वाला रिज़ल्ट नहीं आएगा, ख़ासकर ऐसे वाले बालों पे। तो ये चीज़ करना ज़रूरी है। अच्छा, यहाँ पे हम इनकी जो क्रीम की एप्लीकेशन कर दी हमने, अब इनको रखना है हमें पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट के बाद हमें चेक करना है। चेक कैसे करते हैं वो देखिए, आपको बाल लेना है, फिंगर में फोल्ड करना है और फिर उसको खींचिए।
अगर वो रबड़ की तरह खींच रहे हैं ना तो समझ लीजिए जो प्रोसीजर है आपका कंप्लीट हो गया, हेयर वॉश कर दीजिए। और अगर आपके खींचते समय बाल खाली खींच रहे हैं तो समझिए अभी नहीं हुआ। और हाँ, खींचते समय अगर टूट गए तो समझ लीजिए आपने ओवर प्रोसेस कर दिया, यानी कि बहुत ज़्यादा टाइम तक आपने उसको रख दिया। तो पंद्रह मिनट के बाद आपको चेक करना है और दो तीन साइड से आप चेक करिए, ठीक है। सेकंड तरीका ये है, आप टेलकॉम लीजिए, बालों को उस पर फोल्ड करिए। फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए आप उसको रखिए। रखने के बाद फिर आप उसको निकालिए। अगर इसमें से राउंड राउंड वेव आ गया ना तो समझ लीजिए प्रोसीजर हो गया। और अगर वो बिल्कुल खुल जाए, बिल्कुल स्ट्रेट जैसे हो जाए, तो समझ लीजिए अभी उसको आपको रखना है पाँच सात मिनट के लिए। तो जो ये दो तरीके हैं ना, ये दो तरीके बहुत बेस्ट होते हैं आपको चेक करने के लिए कि जो आपका प्रोसीजर है वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। और हाँ, ये जो क्रीम है अगर आप वर्जिन बालों में करते हैं तो आपको twenty five to thirty minute तक रखना रखते, बट अगर आप ये आ, ऐसे वाले बालों पे कर रहे हैं इंटेंस, तो आपको पंद्रह मिनट के बाद आपको हेयर वॉश कराना है। यहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़रूरी है, हेयर वॉश आप कैसे कर रहे हैं। आपके ये क्वेश्चंस होते हैं ना कि हमने स्मूथनिंग करी बट वो रिजल्ट नहीं आया जो आना चाहिए, बालों में बिल्कुल भी शाइनिंग नहीं आई। तो आप क्या करते हो ना, आप नॉर्मल पानी से डायरेक्ट वॉश कर देते हो। ये बिल्कुल गलत तरीका है। आप एक बाउल में गर्म पानी लीजिए, मतलब गुनगुना से थोड़ा सा गर्म, और फिर ऐसे इमल्सीफाई करिए। थोड़े थोड़े बालों में लेके ना पहले उसको गीला करके इमल्सीफाई करिए, थोड़ी थोड़ी क्रीम को आप मिक्स करिए, फिर उसको वॉश करिए इस तरह से। वो करने के बाद फिर आपको नॉर्मल पानी से वॉश करना है। इसी से ही शाइनिंग आती है बालों में, तो ये बहुत ज़रूरी है, इसको तो बिल्कुल भी मिस मत करना अगर आपको एक बहुत अच्छा वाला रिजल्ट चाहिए। फिर उसके बाद आपको करना है ब्लो ड्राई। और हाँ, जब शैम्पू आप सॉरी हेयर वॉश करते हैं ना, तो ना तो आपको शैम्पू लगाना है ना तो आपको कंडीशनर लगाना है। काफ़ी लोग शैम्पू भी लगा रहे हैं, कंडीशनर भी लगा रहे हैं, अरे भाई ये चीज़ें नहीं लगाई जाती हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी ब्लो ड्राई हो गई है। ब्लो ड्राई के बाद अब यहाँ पे हम करेंगे इनकी स्ट्रेटनिंग। तीन मशीनों से मैं ये काम करती हूँ। फर्स्ट आइकॉनिक की प्रो स्ट्रेट, सेकंड है ये मेरे पास फिलिप्स की कैराशाइन, एंड थर्ड है मेरे पास आइकॉनिक की ग्लैम। तो ये तीनों मशीनें मैं हमेशा केराटिन स्मूथनिंग में यूज़ करती हूँ और मुझे बेस्ट लगती है। इन सभी का जो प्राइस है ना, अंडर कोई ट्वेंटी सेवन हंड्रेड की है, कोई थ्री थाउजेंड की है, एंड प्रो स्ट्रेट है मेरी फोर्टी फाइव हंड्रेड की, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको बहुत पतले सेक्शन लेने हैं, इतने पतले कि आपकी हथेली दिखनी चाहिए। मैंने अभी दिखाया ना आपको, आपको हथेली पे रखना है सेक्शन। जब तक आपकी हथेली ना दिखे ना तो आप उसमें से और बाल निकाल दीजिए। बहुत पतले बाल आपको लेने हैं। छः से सात बार कंटिन्यूसली आप उसमें प्रेसिंग करते जाइए जब तक बालों में शाइनिंग ना आए तब तक। और हाई हीट पे करिए। हाई हीट पे इसलिए क्योंकि बहुत अच्छे से बालों को ना एक वो मतलब गर्म वो जानी चाहिए, <clears throat> और अगर किसी के बहुत पतले बाल हैं तो आपको वन एटी टेम्परेचर रखना है। अगर इनके जैसे हेयर हैं तो आप टू थर्टी पे करिए और हमेशा रूट्स से छोड़ के करिए, because अगर रूट्स पे इसकी गर्म वो लग गई ना तो क्लाइंट की स्किन जल जाएगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा पेशेंस के साथ करिए और एक लेयर में सात आठ दस बार कंटिन्यूसली आपको प्रेसिंग करनी है। प्रेसिंग बहुत पेशेंस के साथ करनी है, बहुत टाइम लगा के करिए। ये वाली चीज़ अगर आपने गलत कर दी ना या फिर बहुत अच्छे से नहीं करी तो रिज़ल्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आने वाला। ये जितना आप अच्छे से करेंगे यही रिज़ल्ट आपका लास्ट तक रहने वाला है। जब हेयर वॉश करने आता है ना क्लाइंट तीन दिन के बाद, तभी भी यही रिज़ल्ट उनको मिलना चाहिए। ऐसे नहीं अभी तो आपने कर दिया अभी अच्छा लग रहा है, बट तीन दिन के बाद जब वो क्लाइंट हेयर वॉश करेगा तो वो तो बिल्कुल उसको रिज़ल्ट ही नहीं मिलेगा। क्योंकि ऐसा मैंने देखा है काफ़ी सारे सैलून में कि आपने करके भेज दिया तब तक तो ठीक है, बट वो जब वो हेयर वॉश कर रहे हैं तो उनका वेव आ गया बालों में, तो क्या फ़ायदा। वहाँ पे क्लाइंट की तो गलती नहीं है, वो सारी गलती आपने करी है। या तो आपने क्रीम की एप्लीकेशन अच्छे से नहीं करी है, या तो आपने अच्छे ब्रांड की स्मूथनिंग नहीं करी है, एंड थर्ड या तो आपने प्रेसिंग अच्छे से नहीं करी। ये बस तीन कारण होते हैं और कोई नहीं। और अगर बोलते हैं कि रिज़ल्ट अच्छा नहीं आया तो वहाँ पे क्लाइंट की कोई गलती नहीं है भाई, वहाँ पे सारी की सारी गलती आपकी है कि आपने काम अच्छे से नहीं किया। और हमेशा आ, ये काम एक जने के बस की नहीं है, आपको दो या तीन लोगों की हेल्प लेनी पड़ेगी, because चार पाँच छः घंटे का प्रोसीजर होता है, तो अकेले ये काम बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और देख लो यहाँ पे थोड़े थोड़े सेक्शन को लेके आपको बहुत अच्छे से प्रेसिंग करनी है। प्रेसिंग मशीन आपकी अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, लोकल वाली बिल्कुल मत लेना। मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, नोवा, चौबा और ये वेगा, ये सब मत यूज़ करना भाई, ये सब स्मूथनिंग के लिए नहीं होती हैं, ठीक है। तो आपको अच्छी सेरेमिक कोटिंग प्लेटेड मशीन ही यूज़ करनी है। एंड सी कितना अच्छा रिजल्ट आया ना फर्स्ट क्रीम के एप्लीकेशन में ही। Then इसके बाद अभी हम करेंगे सेकंड क्रीम की एप्लीकेशन। और यहाँ पे देखो मैं फ्रंट में इनके दिखा रही हूँ, एक एक बाल इनका <clears throat> बिल्कुल स्ट्रेट हो गया है और वेव कहीं पे भी नहीं है, रूट्स में भी वेव नहीं है, ठीक है। सेकंड हम करेंगे न्यूट्रलाइज़र, निकालेंगे एक बाउल में। और न्यूट्रलाइज़र का काम क्या होता है, आपने देखा है ना कि जब मेकअप हम कर देते हैं, मेकअप के लास्ट में फिक्सर यूज़ करते हैं कि वो मेकअप हमारा एज it is टिका रहे जब तक हम खुद से उसको वॉश ना करें, है ना। तो उसी आ, मतलब उसी वजह से इसका भी यही काम होता है कि जो अभी आपने प्रोसीजर किया है ना स्ट्रेटनिंग का, बाल बिल्कुल स्ट्रेट हो गए, ये स्ट्रेटनिंग आपकी लास्ट एक डेढ़ साल तक बनी रहे, उसको लॉक करने के लिए यहाँ पे न्यूट्रलाइज़र लगाया जाता है।
और इसको भी आपको थोड़े थोड़े सेक्शन में लेके इमल्सीफाई करनी है क्रीम। ये जो क्रीम होती है थोड़ी सी पतली होती है, पहले वाली क्रीम थोड़ी सी थिक होती है। पहले वाली क्रीम को आपको रूट्स पे नहीं लगाना एंड ये वाली क्रीम अगर आपके रूट्स पे लग जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे कोई ऐसी कुछ खास दिक्कत नहीं होती है। बट हाँ, फर्स्ट वाली क्रीम रूट्स पे नहीं लगनी। और एक और चीज़, आ, मुझे कमेंट आया था कि दी हम न्यूट्रलाइज़र स्किप कर सकते हैं। गाइज़ अगर आपने ये चीज़ स्किप कर दी फिर तो आपका स्मूथनिंग का कोई मतलब ही नहीं है। क्लाइंट हेयर वॉश करेगा और वो उसके बाल फिर से पहले जैसे हो जाएंगे। तो ये इसलिए लगाते हैं ताकि जो आपने पहला प्रोसीजर कर दिया है ना फर्स्ट क्रीम का, उसको ये लॉक कर दे और बिल्कुल एक साल तक आपके बाल स्ट्रेट रहें। तो ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसको बिल्कुल भी स्किप करने का तो सोचना भी नहीं, ठीक है। और ये देख लो, इसकी जो क्रीम की एप्लीकेशन है वो भी आपको पंद्रह बीस मिनट के अंदर में कर देनी है। और आप सोचेंगे कि हम लोगों ने ग्लव्स नहीं पहने, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ग्लव्स पहन के मुझसे काम नहीं होता है और सुमन भी इतना कंफर्टेबल नहीं फील करती है जितना मुझे ऐसे अच्छा लगता है। और कुछ लोग बोलेंगे कि बिल्कुल अनप्रोफेशनल है, भाई क्लाइंट को काम अच्छा चाहिए, बस मैं तो यही समझती हूँ, क्लाइंट को काम अच्छा चाहिए। और ग्लव्स मैं पहन लेती हूँ तो मैं बिल्कुल अनकंफर्टेबल महसूस करती हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि मुझसे वो चीज़ें नहीं हो पा रही जो मैं विदाउट ग्लव्स करती हूँ। तो ये चीज़ें माइंड मत करना। और कुछ भी नहीं होता है, सच बताऊँ मैं तो कब से करती आ रही हूँ, कुछ भी नहीं होता है। इसको हमें रखना है फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट के लिए। लास्ट हमें न्यूट्रलाइज़र बीस मिनट से ज़्यादा नहीं छोड़ना है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। बीस मिनट होने के बाद फिर से हमें इनके हेयर वॉश करने हैं और गुनगुने पानी से करना है। गुनगुना ऐसा नहीं, बिल्कुल हल्का सा, ठीक है, थोड़ा सा तेज़ गर्म पानी होना चाहिए, बट आपका हाथ उसको आ, महसूस करे, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म ना लगे आपके हाथों को, इतना गर्म। थोड़े थोड़े बालों को लिए, बालों को गीला किया, फिर इमल्सीफाई कर रहे हैं, जैसे हम क्रीम लगाते हैं ना, सेम उसी वे में हमें बालों को इमल्सीफाई करना है, थोड़े थोड़े सेक्शन लेके फिर पूरे बालों को वॉश करना है। ये बहुत राइट वे होता है और इसी का ही पूरा खेल होता है कि आपके बालों में शाइनिंग आए। देखो दो दो रीज़न की वजह से हमें गर्म पानी से इमल्सीफाई करना होता है। फर्स्ट, एक तो बालों में शाइनिंग बहुत अच्छी आती है लास्ट में। सेकंड ये कि जो एक क्रीम होती है ना, बहुत स्टिकी क्रीम होती है जो कि बालों में चिपक जाती है और जल्दी से निकलती नहीं है, तो गर्म पानी से ये बहुत ईजिली निकल आती है। बस दो ही वजह से हमें ये चीज़ें करनी पड़ती है। और यहाँ पे भी कोई शैम्पू नहीं लगाना, कंडीशनर नहीं लगाना। अच्छा चलो मैं फिर से एक बार पूरा प्रोसीजर अच्छे से बता दूँ। क्लाइंट के हेयर वॉश करें, हेयर वॉश करने के बाद बालों को ड्राई करा, ड्राई करने के बाद फर्स्ट क्रीम की एप्लीकेशन करी, फिर उसको बीस मिनट के लिए रखा, फिर से हेयर वॉश किया बिना शैम्पू के, बिना कंडीशनर के, फिर बालों को ड्राई किया, फिर बहुत अच्छे से प्रेसिंग करी, फिर न्यूट्रलाइज़र लगाया, फिर उसको रखा बीस मिनट के लिए, फिर हमने हेयर वॉश किया बिना शैम्पू कंडीशनर के और फिर बालों को ड्राई किया और फिर यहाँ पे लास्ट हम कर रहे हैं प्रेसिंग। और आप देख लो जो फ्रंट हेयर है उसको भी हमने प्रेसिंग नहीं किया, तभी भी बाल कितने स्ट्रेट हो गए हैं। तो यहीं से पता चलता है कि बालों का जो रिज़ल्ट है वो अच्छा आने वाला है तीन दिन के बाद में भी। तो गाइज़ I hope आपको पसंद आ रहा होगा और फिर भी आपको कोई डाउट्स है ना तो मुझे ज़रूर से करना, मैसेज ज़रूर से करना। और सारे क्रीम का प्रोसीजर सेम होता है, ब्रांड्स अलग अलग होते हैं बट जो करने का तरीका है ना सब कुछ सेम होता है। बस ध्यान क्या रखना होता है कि किस बालों पे आपको कौन सी क्रीम लगानी है, ठीक है। हर उसमें दो दो नंबर की क्रीम आती है, फर्स्ट नंबर, सेकंड नंबर, किसी में स्ट्रॉन्ग किसी में माइल्ड, तो वो आपको देखना है। और अगर आप आ, किसी के बालों में कोई दूसरी क्रीम लगा भी रहे हो तो उसका रखने का टाइमिंग अलग अलग होता है, वो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो फ्रंट में देखो इनके बालों में कितना अच्छा एक टेक्सचर आया है। और ये आ, मेरे क्लाइंट मेरे रिपीटेड हैं, इनकी मैंने पहले भी स्मूथनिंग करी है, तो उनका जो लिंक है ना मैं इस डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप जाके देखना कि आ, इनके बाल कैसे थे और हमने किस तरह से स्मूथनिंग करी। अगर मेरा करने का काम अच्छा नहीं होता ना तो सच कह रही हूँ मेरे पास बिल्कुल भी नहीं आती, बट हाँ इनको मेरी स्मूथनिंग पसंद आती है, ठीक है। और ये मेरे पास आएंगे अब तीन दिन के बाद में, क्योंकि मैं तीन दिन के बाद इनको बुलाऊंगी हेयर वॉश के लिए। और वो तीन दिन के बाद हमें किस तरह से हेयर वॉश करना होता है वो भी आप देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसके बाद मैं वो वाली वीडियो अपलोड करूँगी, तो वो भी आप ज़रूर से चेक करना, ठीक है। और मैं एक वीडियो भी बनाने वाली हूँ कि जब हम इनको घर भेजेंगे इनको तीन दिन तक किस तरह से केयर करनी है बालों में, बालों में बिल्कुल पानी नहीं लगने देना, खाना कैसे बनाना है वो चीज़ें, आपको सोना है वो चीज़ें, नहाना कैसे है वो सब चीज़ें मैं उस वीडियो में डिस्कस करूँगी, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ना नहीं जान पाते कि उनको वो तीन दिन तक बालों को रखना कैसे है, क्योंकि वो भी बहुत मायने रखता है। अगर आपने बालों में पसीने ले आए या फिर बालों के गीला कर लेना तो वहाँ भी आपका टेक्सचर ख़राब हो जाता है। सो ये है मेरी हैप्पी क्लाइंट, इनको तो मेरा काम बहुत पसंद आया। आपको ये रिज़ल्ट कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर से बताना। और नेक्स्ट वीडियो आप कौन सा देखना चाहते हैं वो भी आप ज़रूर से बताना। एक्चुअली मेरी एक क्लाइंट मेरी एक सब्सक्राइबर की डिमांड थी कि दी Streax की स्मूथनिंग बताइए, तो मैंने इनके ऊपर Streax किया है। एक्चुअली पहले भी बहुत क्लाइंट को किया है, बट उनकी डिमांड पे वीडियो बनाई है। सो मिलते हैं नेक्स्ट।